खॉलोवोट की आने वाली फिल्म में लेफिसंट टू की बात करें तो में लेफिसंट टू में हमें नजर आने वाली है एंजलीना जोली हम इस फिल्म की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इस फिल्म का जो हिंदी वर्जिन है वो भी रिलीज होने वाला है और हिंदी वर्जिन में आवाज देने वाली है एश्वरिया राई यानि की बॉल वोड की सबसे खुबसूरत अधाकारों में से एक जी हां ऐश्वरिया राय के फैंस के लिए अच्छी खबर है कि ऐश्वरिया राय डिजनी उनिवर्स की एक फिल्म को आवाज देने वाली है इस फिल्म में वो आवाज देंगी एंज्योलीना जोली वाले करेक्टर को यानि मिस्ट्रेस ऑफ इवल वाले करेक्टर को इस फिल्म के फिर्स प्राट की बात करें तो 2014 में Maleficent फिल्म आई थी जिसने बॉक्स ओफस पर अच्छा पर्फॉर्म किया था जिसके बाद Maleficent 2 पांच साल बाद यानी 2019 में आने वाली है यह फिल्म 18th of October से सिनेमा घरों में लग जाएगी इंग्लिश और हिंदी वर्जिन दोनों में इस फिल्म को रिलीज किया जाएगा और हिंदी वर्जिन में हमें आवास सुनने को मिलेगी ऐश्वरिया राय की अब देखना यह होगा कि यह फिल्म जो है इंडिया में भी कैसा परफॉर्म करती है